नमस्कर आपकी साथ मैं हूं रितिक सविता स्वागत है आपका एस्पीन नाइड नियूज में देखे जिस तरीके से संसद सत्र चल रहा है उसी तरीके से लगातार विपक्ष आबाज उठा रहा है वैसे तो विपक्ष की आबाज को दबा दिया जाता है आपकी सविता लगातार विपक्ष बीजबाज को गहरो है और तमाम मुद्दों पर जो है अपनी चर्चा कर रहा है उस पर सवाल कर रहा है देखिये इमरान परताफगडी ने बहुत बड़ा मुद्डा अठा दिया है इमरान परताफगडी ने सिक्षववश्था का मुद्डा अठा दिया है और साथ में यहां पर वीजेबी पार्टी को पूर ये तरीके से धो डाला है पहले आप इस वीडियो को देखिए इमरान परताब गड़ी कोई खुश्बू ना कोई फूल ना कोई रोनक उस पे काटों की जहालत नहीं देखी जाती हमने खोली थी इसी बाग में अपनी आखें हमसे इस बाग की हालत नहीं देखी जाती पूरब का ऑक्सफोर्ड इलाहबाद विश्विद्याले जिसके सीनेट हौल में खड़े होकर कभी कैफी आजमी ने कहा था कोई तो सूद चुकाए, कोई तो जिम्मा ले उस इंकलाब का जो आज तक उधार सा है उसी विश्विद्याले का कैंपस आज पुलिस के बूटों की धमक से रौदा जा रहा है 400% चात्रों की फीस बढ़ा दी गई है ग्रेजवेशन की फीस 975 रूपे से बढ़ा करके 3900 रूपे कर दी गई है पोस्ट ग्रेजवेशन की फीस 1375 रूपे से बढ़ा करके 4651 रूपे कर दी गई है हॉस्टल की फीस 15,000 से बढ़ा करके 45,000 कर दी गई है चात्र पिछले 90 दिन से आमरण अंशन कर रहे हैं जिस विश्विद्याले ने इस देश को पंडित मोतिलाल नहरू दिया पंडित मदन मोहन मालवी दिया डॉक्टर जाकिर हुसेन दिया शंकर दयाल शर्मा दिया विश्वनात प्रताब सिंग दिया चंदर शेकर दिया महादेवी वर्मा दिया अरजुन सिंग दिया फिराद गोरकुरी दिया उसे हम क्या दे रहे हैं परकार ने कह दिया कि फंड कम है चात्रों से वसूली करके खर्चे पूरे करो सभापती महादे जिस चात्र संग भवन में इलहाबाद में कभी अंग्रेजों के खिलाफ शहीद लाल पदमधर ने च्छत पे खड़े होकर के बगालत का बिगुल फूंका जान दे दी आज उसके गेट पर ताला जड़ दिया गया है ताकि चात्र नए अंग्रेजों के खिलाफ आवाज न उठा सके सभापती महादे देश के विश्विद्याले के कैंपस कराह रहे हैं हमारी आखों में आज भी जामिया की लाइब्रेरी में भरी गई आसु गैस की जलन मौझूद है हमारी आख में आज भी हैदराबाद विश्विद्याले के बाहर रात में खुले छट के नीचे सोय हुए रोहित बेमुला की आखरी तस्वीर मौझूद है हमारी आख में आज भी हमारे कानों में अलिगर्ड यूनिवस्टी के कैंपस में कैंपस में पुलिस के राइफल के कुंदों से तोड़े गए दरवाजों की चीखे मौझूद है सभापती महोदे आपकी आखों के सामने यह जो तस्वीर टंगी है सिच्छक राधा सर्व कर्दापली सर्वकिष्णन जी की यह आपसे कह रही है कि देश के कैंपस बचाईए जेन्यू से नजीब छे साल से गायब है उसकी मा की रोते-रोते आखे सूख गई है दिल्ली चुप है मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि मौलाना आजाद नेश्टल फेलोशिप बंद कर दी गई है सभापती महोते मुझे सुनना पड़ेगा आपको इस देश के पुरधान मंतरी को ग्री मंतरी को एक छात्र को सुनना पड़ेगा मैं आपसे आखिर में यह बात कह रहा हूँ कि देश के कैंपस बचाईए हुकूमत चुप है हुकूमत की चुपी खतरनाक है फीस बृद्धी वापस ली जाए मौलाना आजाद फेलोशिप बहाल की जाए छात्रों का उत्पीरन बंद किया जाए हम इस सदन में आपके सामने सब की फरियाद ले कर ख़णे है तो देखा आपने इस बीडियो को देखने की बाद आपको पता लग गया होगा कि आज समाज में, आज देश में क्या चल रहा है भारत देश कैसे आँगे बढ़ रहा है भारत देश की सिक्षब विवस्था क्या है देखिए मुझे लगता है कि भारती जंता पार्टी की एक्छाई नहीं है कि ये देश सिक्षित बने मुझे नहीं लगता है क्योंकि आप देखिए जहां यूनिवर्सिटी बनी है भारत देश के अंदर भारत देश में यूनिवेस्टी के अंदर होता क्या है, क्या चलता है, धुम्रपान चलता है, लगातार बच्चे लड़ते हैं, प्रोफेसर कुड जाते हैं, पिट जाते हैं, प्रोफेसर कुड जाता है, होता क्या इसके लाबा, इसके लाबा दंगे हो जाते हैं, इसके अब आप प्रोफिरर की गाड़ी का टायरपंचर कर दिया जाता है और आपको रोचाँ होती है अगर पड़ाई होती होती तो आज आज हमारा देश का युवा समस्दार होता और यह समस्ता होता कि हमारे लिए क्या सही है और हमारा देश का युवा पड़ा लिखा हुआ है वो भिरुजगार घूम रहा है सक्षरकार उसको रोजगार नहीं दे रही है तो इम्रान पृताब गड़ी ने पूरी पोल खोल दी इम्र क्या भारती जनता पाटी मोधी की सरकार इस देश को शिक्षित करना नहीं चाहती आप बताईए कि जिस तरीके से यह राजनीती खेली जाती इस इक्षा विवस्था को लेकर वो कैसी राजनीती आप मुझे बताईए क्यों कि अगर आप स्टांत रहेंगे तो यहां पर जैसे मोधी सरकार बनी है तब से देश में तानाशाही फैल रही है तो आप समझ सकते हैं कि अगर आपको तानाशाही मुक्त भारत चाहिए तो आपको आबाज उठानी पड़ेगी क्योंकि संससा सत्र होता है संसा सत्र में जब विपक्ष आवाज उठाता है तो विपक्ष की आपने बाते सुनी है उससे क्या आप सहमत है आप मुझे बताईए दूसरा सवाल में आप से यह लोगा कि आप मुझे यह भी बताईए कि भारत की सिक्षा विवस्था में कैसे सुधार होगा क्योंकि आपको पता है कि भारत देश के इश्कुलों की क्या हालत है भारत देश क युवा जो पड़ा लिखा हुआ है जो सिक्षित है जो रोजगार है जो पूरा समझदार है रोजगार तो है नहीं भारत में इसके लिए मैं क्षमा चाहूंगा तो आप मुझे बताए कि हमारे देश की युवा आउट ऑफ कंट्री को जले जाते हैं आउट ऑफ कंट्री का जो ना मुचा क्यों करते हैं? हमारे देश की वा होते हैं, तो भारत में क्यों नहीं धैर पाथ नियुः क्या इसमें सबसे बड़ा कारण यहीं बीज़ेपी पाटी का है? क्या सबसे बड़ा कारण रोजगार का है आप मुझे कमेंट बॉक्स मे ज़रूर बताये आज के ल